अगर आप अभी तक मेरे चनल को सब्सक्राइब ने किया तो इसे सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ ही जाथ बेल आइकों की दबा लिजिए ताकि आप देख सकेंगे मेरे बायग्रापिस के वीडियो सबसे पहले हैजल कीज एक बेटिस मोडल है जो भारत लीजिन का रेक्रम और फिल्मों में दिखा दिये है वो तमील फिल्म बेला और बॉलिवड फिल्म बॉडिगर्ट के साथ सुजु की बिक्या पण में भी दिखा दिये है वो 2013 में येलिटी ट्रेलिविजन का डिक्रम बिग बॉस 7 में दिखा जिये हैं उन्होंने 2001, 2002 और 2004 में हेरी पॉर्टर फिल्म सुंकला में काम किये है मैं बात करें यूब्रेय सिंग की पतनी के बारे में तो चले उनके बारे में सुरू से पता करते हैं हेजल कीज का जनम 1987 में एसेक्स इंगलियाड में वा था उनके पिता बिट्रिस बंग से है और माता ब्यारी बंग से है उनकी बड़ी बेन है जिनका नाम टिना की छे उन्होंने अपनी पड़ाई लंडन के रेड़ बीस में वील हाइस्कूल में किये जा उन्होंने स्टेसों में प्रदासन किये और विविना प्रकार के नुट्या सिखें जैसे इंडियन क्लासिकल, बिट्रिस नुट्या और वेस्टन कंटेंबरेरी बारा नमभा धो पंद्रा को कीज ने भारत के कड़र उब्राई सिंग से सगाई कर लिये उनकी साधी 30 नवेंबर टूतन सिस्टिन को वहा था साधी के बाद हेजल ने अपना नाम गूर बसंद को और नाम में बदल दिये जो उन्हें सांथ बलपिनल सिंग ने साधी समाराओ के दरान दिये थे युब्रस ने खुला से के की पहले तिन साल तक वह उन्हें कफी के लिए उनसे मिलने की कोशिस करते रहे फिर रोज सोसेल मेडिया पर दोस बन गए और युब्रस को एक साल में एक कमन फ्रेंट की मदद से आखिकर दोनों को मिलना पड़ा जब उन्होंने कुछ समयक साथ बिताए ता भी हैजल ने युब्रस को फांक आए इबरस अपने रिस्ते को ऑफिसल बनाने के लिए अपने माता पिता से मिले अभी हम आरश्टर के मुंबाई में रहते हैं कि इस टेलिविजन फिल्म और मांच में सामिल हो गए उन्होंने बित्रिस का रिक्रम अगता कि इस्टिस मार्फल में नुट्य किये वो दोव दोव में अपने लंडन परचा दोरे के लिए बॉल्म मुजिकल वंबे टीम्स की टीम में समिल हो गए 2005 में मुंबाई में छुटे मनाते समय उन्हें काम के अफस मिले और उन्होंने भारत में एक मॉडलिंग और अभीने केरियर में बने रहने और आगे बढ़ने का फैसला किये फिर भी बीबी ना संकित वीडियो में कहीं पर निगाए के साथ साथ काई टीपी बीकापनों जैसे बीबल आइटीसी और स्प्राइट नियू उन्वेसिटी आफ ट्रेसलोजी में दिखाई दिये थे हेजल दोव साथ की तमिल फिल्म बीला में दिखाई दिये जहां उन्होंने से ही इथावातु गीत में एक आइटम नमबर किये 2011 में उन्होंने हिंदी फिल्म बाडिगाड में साहिक भूमी का निवाए उन्होंने बॉलिब फिल्म मेक्समा में आएं ते अमलापुरम नम्मा के एग आइटम गीत भी किये उन्होंने तेलको फिल्म कुरूशनम बंदे जागत गुरूम 12 में एगीद चल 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 का प्रतसंद के वो सितेमा 23 में लोग फिले भारत टीवी सो बिग बॉस 7 में दिखाई दिये लेकिन एक अपते बाद वो उस सीजन की पहली प्रतिवी थे जो एलिमेंट हो गए थे झाल